अजमेर जिले की आठ विधानसभा सीटों के लिए आज सुबह आठ बजे से मतगणना प्रारंभ हो चुकी है। पहले चरण में बैलेट पेपर की काउंटिंग की गई, उसके बाद ईवीएम मशीन से कई चरणों में मतगणना प्रारंभ रही। दिन भर चली मतगणना के दौरान आठों विधानसभा सीटों पर उलटफेर चला रहा। कभी कांग्रेस, कभी बीजेपी तो कभी निर्दलीय उम्मीदवार आगे निकलते हुए नजर आए। जैसे जैसे मतगणना का दौर आगे बढ़ता गया, स्थिति स्पष्ट होती चली गई। अजमेर की आठ विधानसभाओं में से सात विधानसभा पर भाजपा का कब्जा हुआ। वहीं अजमेर उत्तर विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी वासुदेव देवनानी लगातार पांचवी बार विधायक चुने गए। देवनानी ने भाजपा से बगावत कर निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में मैदान में उतरे ज्ञान सारस्वत को लगभग चार हजार छह सौ बयासी मतों के अंतर से हराकर जीत हासिल की। वहीं अजमेर दक्षिण विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी अनीता भदेल कांग्रेस प्रत्याशी द्रौपदी कोली को 4,446 मतों से शिकस्त देकर पांचवी बार विधायक की कुर्सी पर काबिज हुई। ब्यावर विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी शंकर सिंह रावत ने 8,878 मतों से अंतर से कांग्रेस प्रत्याशी पारसमल जैन को करारी शिकस्त दी। पुष्कर विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी सुरेश सिंह रावत तीसरी बार कांग्रेस प्रत्याशी नसीम अख्तर को कड़ी चुनौती देते हुए तेरह हजार आठ सौ उनसठ मतों के अंतर से पराजित कर विधानसभा के लिए अग्रसर हुए। केकड़ी विधानसभा से शत्रुघ्न गौतम ने कांग्रेस प्रत्याशी और पूर्व चिकित्सा राज्य मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा को 8028 मतों के अंतर से पराजित कर विजय पताका लहराई। नजीराबाद विधानसभा में रोचक मुकाबला देखने को मिला, जहां नजीराबाद विधानसभा सीट के लिए रिकॉर्डिंग भी की गई, लेकिन भाजपा प्रत्याशी रामस्वरूप लांबा ने कांग्रेस प्रत्याशी शिवप्रकाश गुज्जर को 716 मतों से पराजित किया। लांबा नजीराबाद विधानसभा सीट से दूसरी बार जीतकर विधानसभा जाएंगे। मसूदा विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी वीरेंद्र सिंह कानावत ने जीत दर्ज की। कानावत ने कांग्रेस से बगावत कर बहुजन समाज पार्टी का दामन थामने वाले वाजिद खान चिता को 26,716 मतों के अंतर से पराजित कर बहुत बड़ी जीत हासिल की। वहीं जिले की आठ विधानसभा सीटों में से मात्र एक किशनगढ़ विधानसभा सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी विकास चौधरी ने निर्दलीय प्रत्याशी सुरेश टांक को 3,827 मतों के अंतर से पराजित किया। आपको बता दें कि किशनगढ़ विधानसभा भाजपा से टिकट नहीं मिलने पर विकास चौधरी ने कांग्रेस का दामन थाम चुनाव लड़ा है, जबकि भाजपा प्रत्याशी सांसद भागीरथ चौधरी ने विधायक का चुनाव लड़ा है और वह तीसरे स्थान पर है।
देखिए, देखिए, ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता की जीत है, ये भाजपा के उन कार्यकर्ताओं की जीत है जो ईमानदारी से पार्टी को अपने आचरण में, अपने व्यवहार में बसाते हैं और पार्टी के हर आदेश को सर माथे रखते हुए वो पार्टी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं और दिन रात मेहनत करते हुए जीत दर्ज करते हैं।
आराम से एक एक
ये भाजपा के कार्यकर्ता की जीत है। सरकार बन रही है आपकी। बिल्कुल हमारी सरकार बन रही है। मैं सरकार बनने सरकार बनने पर भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का बहुत बहुत बधाई देती हूँ, उनका बहुत बहुत अभिनंदन।
क्या कहेंगे? बताइए।
यह जीत यह जीत विचारधारा की, संगठन की और मेरे समर्पित कार्यकर्ताओं की ये जीत है। निश्चित रूप से इसमें कुछ लोग जिन्होंने कांग्रेस के जो सनातन के विरोधी थे, उनकी भी हार हुई है और साथ में जो कुछ लोग विचारधारा से अलग हट करके संगठन को चुनौती दे रहे थे, उनकी बुरी तरह हार हुई है।
चप्पा।